नमस्कार मेरे प्रिय दोस्तों, मैं ojha sir धरा चैनल के माध्यम से पार्ट फोर के साथ मैं आपके साथ उपस्थित हूँ ग्रामर के, और आप लोग पार्ट फोर के बारे में आज जानेंगे। जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था पार्ट थर्ड के बारे में, आज पार्ट फोर में मैं आपको बताऊंगा कि इंग्लिश में नंबर्स क्या होते हैं, नंबर्स किसे कहते हैं। आपने देखा होगा कि जो नंबर्स है उसको हिंदी में हम क्या कहते हैं, अंक कहते हैं। तो इंग्लिश में जो नंबर होगा आपका, इसको हम वचन कहते हैं। अब वचन का मतलब होता है बोलने वाला, बोलने वाला एक है या दो है। और आप सा-, ये जान समझ लें अपने आप में कि जैसे इंग्लिश में नंबर्स को हम जब क्लेरिफाई करेंगे तो इसमें जैसे one plus one is equal to plural number ये हो जाता है। One plus one is equal to plural, plural number. But अगर हिंदी में हम इसको जाएं तो हिंदी में plural number one plus one plus one करके तब ये प्लूरल नंबर होता है। वन, हाँ ध्यान दें, देखिए जैसे वन प्लस वन यानी एक के बाद अगर दूसरा व्यक्ति आ जाता है इंग्लिश में तो हम उसके लिए प्लूरल नंबर का प्रयोग करते हैं। और हिंदी संस्कृत में जो है हम one plus one plus one करके तब प्लूरल नंबर जानते हैं, यानी एक वचन, द्विवचन, तब बहुवचन होता है। लेकिन इंग्लिश में द्विवचन का प्रयोग नहीं किया जाता है, सीधे वन प्लस वन करके हम इसको प्लूरल नंबर कर देते हैं। दूसरी बात यह है कि हम कैसे समझेंगे इसकी क्या डिफिनेशन क्या है कि singular नंबर को हम कैसे किसी को बता पावें। तो इसके लिए हमके, हमको ये ध्यान देना होता है कि singular नंबर जो होता है, singular नंबर जो है का मतलब जो होता है उसे हम अभिव्यक्त करने के लिए एक छोटी सी परिभाषा हम ध्यान रखते हैं कि singular number means one thing only. Singular number means one thing only. एक ही वस्तु एक व्यक्ति के लिए हम singular नंबर का प्रयोग करते हैं, जिसको हम एक वचन कहते हैं। बट इसी का जस्ट विपरीत अपोजिट जो होता है, प्लूरल नंबर जो होता है, उसको हम कहते हैं प्लूरल नंबर Plural number more than more than one. ध्यान देंगे, plural number more than one. और singular नंबर में singular number means one thing only, तो इसमें वन थिंग ओनली की बात की गई और इसमें more than one, more than one का मतलब एक से अधिक, जो एक से अधिक होता है उसको हम प्लूरल नंबर मान लेते हैं। आवश्यक क्यों है, what is the use and what is the importance of it, तो इसके लिए हम ये जानेंगे कि अगर हम इंग्लिश में singular नंबर का प्रयोग किए हैं तो ग्रामेटिकल रूप से हम उसके साथ में उस तरह का वर्ब प्रयोग करेंगे। अगर प्लूरल नंबर का प्रयोग किया गया है तो प्लूरल नंबर के अनुसार हम वर्ब का प्रयोग करेंगे और उसको ग्रामर के रूप में अच्छी तरह से क्लेरिफाई करेंगे। तो ये चीज़ें बहुत आवश्यक हैं। इसके पश्चात जो है अब आप ये समझें कि हम कैसे किसी वर्ड्स को क्लेरिफाई करके singular नंबर को प्लूरल नंबर के रूप में लिखते हैं। Most important thing for everybody, किसी भी singular नंबर को जो यहाँ पर singular नंबर हो और उसको हमें प्लूरल नंबर में व्यक्त करना है, प्लूरल नंबर में लिखना है, तो ये आपका singular नंबर हो गया, ये आपका प्लूरल नंबर हो गया। हमको जो है ये करना है कि singular नंबर को प्लूरल नंबर में परिवर्तित करना है। तो हम यहाँ पर सबसे पहले यस का प्रयोग करेंगे। ध्यान दें, तो इसमें प्लस यस जोड़ करके हम कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जिनमें प्लस यस जोड़ करके हम प्लूरल नंबर singular नंबर से प्लूरल नंबर बनाते हैं। जैसे कुछ शब्द हम यहाँ पर लिख रहे हैं वर्ड्स, जैसे यहाँ पे बॉय, गर्ल और गर्ल, और जो है ध्यान देंगे बुक हो गया और कैट हो गया, डॉग, ये सारे शब्द जो इधर हैं इनको हमें प्लूरल नंबर बनाने के लिए केवल यहाँ पर इन शब्दों के साथ में हमको क्या जोड़ना है, यस। तो जैसे बॉय लिखा हुआ है तो हमने क्या कर दिया, बॉयज कर दिया। गर्ल लिखा हुआ है तो हमने गर्ल्स कर दिया। बुक लिखा हुआ है तो हमने बुक्स कर दिया। इसी तरह कैट लिखा हुआ है तो हमने इसमें यस जोड़ दिया, कैट्स हो गया। और डॉग है यदि तो इसको हम डॉग्स कर देंगे। तो आप देख रहे हैं कि इन सभी जो है वर्ड्स में केवल यस बढ़ा दिया गया है और इसमें यस नहीं था, तो ये singular नंबर में था, एक वचन में था, और दूसरा वाला जो है ये बहुवचन में हो गया। अब इसी स्टेप को हम आगे बढ़ाते हुए आपसे बताना चाहते हैं कि कुछ nouns ऐसे होते हैं जिनके साथ लास्ट में वाई जुड़ा होता है।
लास्ट में उसमें वर्ड्स के वाई जुड़ा होगा। तो ध्यान देंगे, इसको आप पढ़ लें, समझ लें। इसके बाद जो है हम अगले वर्ड्स के लिए प्रयोग कर रहे हैं जिसमें कि वाई जुड़े हुए वर्ड्स आपको मिलेंगे। ध्यान दें, जैसे शब्द है फ्लाई, शब्द है फ्लाई हो गया, और बेबी हो गया, और यहाँ पर हम सिटी का प्रयोग करते हैं, सिटी हो गया, और ये जो है आप कहानी जिसको कहते हैं स्टोरी हो गया, ये सब शब्द हैं। अब आप देखें कि इन शब्दों के वर्ड्स के लास्ट में क्या लगा हुआ है, वाई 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 वाई, सभी में वाई लगे हुए हैं। लेकिन आपको विशेष ध्यान देने की ज़रूरत यह है कि वर्ड्स के लास्ट में तो वाई लगा हुआ है, परंतु वाई के पहले क्या है, तो वाई के पहले आप देख रहे हैं कि इसमें कॉन्सोनेंट है। कॉन्सोनेंट का मतलब व्यंजन, तो यल भी व्यंजन है, बी भी व्यंजन है, टी भी व्यंजन है और आर भी व्यंजन है। तो ऐसी स्थिति में हम क्या करते हैं कि इस प्रकार के जब वर्ड सबको मिलते हैं तो हम इसमें जो है लास्ट में वाई को हटाकर उसको आई ई एस में परिवर्तित कर देते हैं, यानी कि वाई क्रॉस करके हम इसको आई ई एस में बदल देते हैं। इसको जो वाई है इसे हम समाप्त करके क्या कर देते हैं, आई ई एस में परिवर्तित कर देते हैं, और हमें कुछ नहीं करना होता है। तो अब इसी का प्लूरल हम बता रहे हैं आपको, जो है जो वर्ड्स दिए गए हैं, जैसे यहाँ पर फ्लाई लिखा हुआ है तो इसको हम इसको हम इस रूप में लिखेंगे फ्लाइज, आई ई एस इसमें जोड़ दिया गया। इसी तरह से बेबी है तो बे बीज हो जाएगा। इसी तरह सिटी है तो सिटीज हो गया। इसी तरह से स्टोरी है तो ये स्टोरीज हो जाएगा। यानी आप देख रहे हैं कि I E S, I E S, I E S, I E S इन वर्ड्स में जो है जुड़ा हुआ है। इस तरह से तमाम सारे शब्द आपको मिलेंगे जिसमें आपको वाई के स्थान पर आई ई एस जोड़ना है, बशर्ते वाई के पूर्व में वाबेल होना, कॉन्सोनेंट होना चाहिए। वाबेल के पूर्व मतलब वाई के पूर्व में जो है शब्द के लास्ट में जो वाई होता है उसके पूर्व में क्या होना चाहिए, कॉन्सोनेंट का प्रयोग होना चाहिए। तो उसके लिए हम आई ई एस का प्रयोग करेंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोग स्टेप वाइज स्टेप समझने की कोशिश करें। मैं आपको न केवल मार्गदर्शित कर रहा हूं बल्कि आपको ये भी बता रहा हूं कि आप इस पर, जैसे मैंने कुछ शब्द लिखे यहाँ पर, अब आप पुस्तक में देखेंगे तमाम सारे शब्द इस तरह से मिलेंगे। तो साथ साथ आप लोग एक काम करें कि उसको जो है अपने रिपीटिंग में लेते रहें, उसको पढ़ते रहें, उसको आगे बढ़ाते रहें, जिससे आपकी समझ में वो चीज़ आती जाए। देखिए, without labour, without intention, without जो है आपके अटेंशन के कोई भी चीज़ आपको समझ में जल्दी नहीं आती है, तो इसलिए आपको विशेष ध्यान रखना है। तो इसके पश्चात हम अगला जो प्लूरल singular sepulchral बनाया जाएगा उसके बारे में भी कुछ बताऊंगा, जिसमें तमाम सारे ऐसे वर्ड्स मिलेंगे आपको कि जिसका प्रयोग हम एक अलग तरीके से करते हैं। वो अलग तरीका क्या है, जैसे कि जो वर्ड्स हमको मिलेंगे उनके लास्ट में जैसे कहीं पर यफ लिखा हुआ है, यफ ही लिखा हुआ है। जैसे उदाहरण के लिए वाइफ, आप जानते हैं वाइफ में W I F E wife हो गया, नाइफ हो गया, थीफ हो गया, चीफ हो गया, इस तरह से, यानी wife, knife, chief, chief, chief और वाइफ, नाइफ, चीफ और थीफ शब्द जो है, थीफ शब्द यानी वाइफ, नाइफ, चीफ, थीफ, ये चार ही उदाहरण दे रहे हैं यहाँ पर। इसको जब आप बनाएंगे तो आप देख रहे हैं कि लास्ट में जो है यफ आया हुआ है, इसे वाइफ लास्ट में यफ ही आया हुआ है, तो इसको हम प्लूरल बनाए तो वाइफ्स हो गया, W I E V E S. इसी तरह से नाइफ, नाइफ्स का प्लूरल बनाए तो क्या हो गया, नाइफ्स हो गया, हो गया। और इस तरह से चीफ शब्द है तो चीफ्स का प्लूरल बनाएंगे चीफ्स हो जाएगा, चीफ्स। इसी तरह से थीफ का प्लूरल बनाएंगे तो क्या हो जाएगा, थीव्स, ये थीव्स हो गया। तो यहाँ पर ध्यान दें कि वाइफ का प्लूरल क्या हो गया, वाइफ्स, नाइफ का प्लूरल क्या हो गया, नाइफ्स, चीफ का प्लूरल क्या हो गया, चीफ्स, थीफ का प्लूरल क्या हो गया, थीव्स। मतलब इसमें जो है वाइफ पत्नी, नाइफ चाकू, चीफ प्रमुख मुख्य, थीफ चोर। तो इस तरह से जो वर्ड्स हैं इनमें आप ये विशेष देख रहे हैं कि कहीं पर ई एफ का प्रयोग हुआ है, कहीं पर एफ ई का प्रयोग हुआ है, और उसके पूर्व में, इन्हीं शब्दों में देख रहे हैं, उसके पूर्व में वाबिल ही है, यानी आई आया हुआ है। तो ऐसी स्थिति में उस वाबिल को जो आई है उसको हम ज्यों का त्यों लिखा रहने देते हैं और चेंजिंग क्या करते हैं, जैसे एफ ई है, ई है नाइफ, ई एफ है, ई एफ इसमें है, ई एफ इसमें है, तो इस ई एफ को समझ लीजिए कि ई एफ को हटाकर ई वी ई एस कर देते हैं, ई वी ई एस कर देते हैं। ई एफ को हटा दिया और इसके स्थान पर हमने ई वी एस कर दिया। तो इस तरह से ये singular नंबर सेplural नंबर में परिवर्तित हो गया। पलटिए अपना। हाँ, तो ध्यान, अब हम इसके पश्चात अगला वर्ड्स जो आपको देंगे उसको हम singular से कैसे प्लूरल बनाएंगे इसके बारे में हम बता रहे हैं, ध्यान दें। देखिए मेरे दोस्तों, वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर के लास्ट तक देखने का प्रयास करेंगे। बहुत बड़ा वीडियो नहीं है, इसलिए आपके समझ में आता जाएगा। अब आप देखेंगे जैसे कुछ वर्ड्स इस प्रकार से होते हैं जिसको प्लूरल बनाते हैं, किस रूप में बनाते हैं, वाबिल का परिवर्तन कर देते हैं। जो वर्ड्स में वाबिल आया होता है उस वाबिल को हम परिवर्तित कर देते हैं। जैसे उदाहरण के लिए यहाँ पर हम कुछ शब्द लिख रहे हैं, जैसे मैन, मैन लिखा हमने, ओमेन लिखा, और मैन के बाद ओमेन, ओमेन के बाद फूट, और फूट लिखने के पश्चात क्या लिखेंगे अगला वर्ड्स, जो वाबिल ही हो। अब आप ध्यान दें यहाँ पर कि जैसे man, woman, foot and tooth, tooth है ना, तो मैन, वोमेन, फूट और टूथ। अब आप देख रहे हैं कि इसमें वर्ड्स के बीच में यहाँ पर देखेंगे तो ये आपके वर्ड्स में स्टार्टिंग में ए वावेल आया हुआ है, यहाँ पर देखेंगे लास्ट के पहले ए आया हुआ है, यहाँ पे देखेंगे लास्ट के पहले ओ आया हुआ है, यहाँ पे देखेंगे कि बीच में ओ आया हुआ है, ये टी एच के पूर्व में, दो शब्द के पूर्व में जो है ओ आया हुआ है। तो इसको हमें कुछ नहीं करना है, इसमें केवल हमें ई, ये जो वावेल है, vowel is equal to E cross, vowel is equal to A cross, ये जो यहाँ पर ये है वावेल को जो बता रहे हैं ये ए के रूप में है, उसको हम काट करके ये क्या कर देंगे, ई कर देंगे। अब कैसे कर देंगे, ध्यान देंगे। यहाँ पर हमें ये देखना है कि मैन को हम क्या करेंगे, मैन कर देंगे, ओमेन को क्या करेंगे, ओमेन कर देंगे। इस तरह फूट को क्या करेंगे? फीट कर देंगे। और इसी तरह टूथ को क्या करेंगे? टीथ कर देंगे। तो ये बात आपके समझ में आ गई होगी। यहाँ पे ई किया गया, यहाँ पे ई किया गया, यहाँ पे हमने फीट कर दिया, दो जगह डबल था वावेल ओ तो डबल ई का प्रयोग किया गया। इसी तरह से यहाँ पर भी डबल वावेल था ओ, तो इसको भी हम डबल ई के रूप में परिवर्तित कर दिए। तो ये जो है आपका, यदि किसी वर्ड्स के बीच में वावेल आए तो उसको हम ई के रूप में परिवर्तित कर देते हैं, ई लिख करके उसको प्लूरल में बना दिया जाता है। अब इसी के तरह जो है कुछ शब्द ऐसे हैं जिनको हम singular सेplural तो बनाते हैं लेकिन उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता। singular सेplural उसको पढ़ते हैं लेकिन उसमें किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं किया जाता है। तो इसे हमें विशेष ध्यान देकर समझना है। तमाम सारे वर्ड्स ऐसे हैं जो ऑलरेडी जो है देखने में जिस रूप में लग रहे हैं उसी रूप में वो प्लूरल में भी लिखे जाते हैं। जैसे यहाँ पर है डियर्स, और दूसरा शब्द क्या है, जैसे सीप, सीप, सीप मीन्स भेड़, और फिश, समझ रहे हैं, फिश, और ये जैसे ध्यान देंगे, जैसे डियर, सीप मीन्स क्या होता है, भेड़, और फिश मीन्स क्या होता है, मछली। इसी तरह से हस्बैंड, ध्यान दें, हस्बैंड। अब हस्बैंड शब्द जो लिखा हुआ है, ना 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 ना, ध्यान दें, deer, sheep, fish, thousands, thousands, yes लगा हुआ है, थाउजेंड्स, समझ रहे हैं। तो थाउजेंड्स में हमको यस लगाने की ज़रूरत नहीं है, थाउजेंड लिखा जाएगा। तो यहाँ पर हम इसको जब प्लूरल में लिखेंगे तो जैसे डियर है तो डियर का डियर ही रहेगा, सीप है तो सीप का सीप ही रहेगा, फिश है तो फिश का प्लूरल फिश ही रहेगा, और इसी तरह से थाउजेंड्स है तो थाउजेंड्स का प्लूरल थाउजेंड ही रहेगा। ध्यान दें, इसमें नो चेंजिंग, किसी प्रकार का कोई परिवर्तन आपको नहीं करना है।
अगला जो आपको बताने जा रहे हैं, जिसके बारे में आप समझेंगे कि ये जो आपको बताया गया, इसमें no changing, no any differences, ये singular नंबर है या प्लूरल नंबर है, जैसा प्रयोग होगा वैसा हम उसको लिखे पढ़ेंगे, समझ रहे हैं। अब हम जैसे डियर लिखे तो डियर का डियर ही रह गया, सीप है तो सीप में सीप ही रह गया, फिश है तो फिश का फिश ही रह गया, और थाउजेंड है तो थाउजेंड का थाउजेंड रह गया। अब आप ध्यान देंगे कि अब इसमें कोई ग्रामेटिकली नियम नहीं है, ये शब्द इसी प्रकार से बनाए गए हैं कि इसमें परिवर्तन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, समझ रहे हैं। अब हम इसको मिटा रहे हैं, आगे देखेंगे।
Noun plural.
मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोग ध्यान देंगे, कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं कि जिसमें जो है हम singular सेplural बनाते समय ई एन या आर ई एन जोड़ते हैं। उदाहरण के लिए जैसे यहाँ पर चाइल्ड लिखा हुआ है
Ox.
और जैसे ऑक्स, अब आप ध्या-, ध्यान देंगे चाइल्ड, चाइल्ड में बच्चा, इसका प्लूरल बनाने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, इसको चिल्ड्रन करना पड़ेगा, चिल्ड्रन यानी आर ई एन इसमें जोड़ दिया गया। इसी तरह से ऑक्स है तो ऑक्स में जो है ई एन जोड़ देंगे, तो इसमें आर ई एन जोड़ा गया और इसमें ई एन जोड़ करके हम इसको singular सेplural बना सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, अब हम आपको कुछ वर्ड्स ऐसे बताने जा रहे हैं जो ऑलरेडी देखने में, पढ़ने में हमें प्लूरल लगते हैं। अगर उसको देखा जाए तो it is shown as a plural words. जैसे उदाहरण के लिए यहाँ पर ध्यान देंगे, जैसे है, जैसे श्याम ध्यान देंगे, हाँ ध्यान दें, जैसे शब्द है न्यूज, न्यूज शब्द है, और हम इसको आगे कहेंगे thanks, thanks जो है, thanks शब्द जो होता है, ध्यान दें, thanks means होता है ध्यान, मतलब धन्यवाद देना, तो इसके लिए हम thanks का प्रयोग करते हैं। उसी प्रकार से जैसे हैंड्स, हैंड शब्द, और उसी प्रकार से जैसे है क्या, जो आपकी, आपका भौतिक विज्ञान फिजिक्स होता है, उसको हम इस रूप में लिखते हैं फिजिक्स। तो आप ध्यान दें कि ये न्यूज है तो न्यूज का प्लूरल जो बनेगा वो न्यूज ही रहेगा। It is also news, no changing, कोई बदलाव इसमें नहीं किया जाएगा। इसी तरह से थैंक्स कहते हैं तो थैंक्स जो है ये आपका ऑलरेडी singular और प्लूरल दोनों के लिए प्रयोग होता है। इसी प्रकार से हैंड्स, हैंड्स में हम इसको हैंड्स के रूप में ही लिखते हैं। हैंड्स मीन्स हाथ, तो हाथ में का मतलब दोनों हाथ आ गया। इसमें प्लूरल ऑलरेडी है भी और नहीं भी है। इस तरह से फिजिक्स जो है, फिजिक्स जो है ये एक सब्जेक्ट का नाम है विज्ञान में, फिजिक्स भौतिक विज्ञान, तो इसमें भी हम इसको ज्यों का त्यों लिख देते हैं, नो एनी चेंजिंग, इसमें किसी प्रकार का कोई बदलाव नहीं किया जाता। तो ध्यान दें, जैसे न्यूज हो गया, थैंक्स हो गया, हैंड्स हो गया, फिजिक्स हो गया, इस बुक इसको हम विदाउट चेंजिंग लिख देते हैं। परंतु ध्यान ये रखना है कि ये वर्ड्स देखने में प्लूरल ही दिखाई पड़ते हैं, देखने में हमको कंफ्यूज करते हैं और हम कंफ्यूजन में होकर वर्ड्स को प्लूरल समझ बैठते हैं, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है। अब आप कैसे नहीं समझेंगे, जैसे कहा जाए समाचार पत्र, मैं एक समाचार पत्र पढ़ता हूँ, I read a news paper, तो लिखा तो गया कि न्यूज़ पेपर, आगे भी लिखा हुआ कि एक समाचार पत्र, बट यहाँ पर जो है न्यूज़ ही लिखा जाएगा। कहा जाए कि मैं दो समाचार पत्र पढ़ता हूँ, तो I read two news paper, तब भी टू लगाया तब भी न्यूज़ ही लिखा गया, न्यूज़ पेपर लिखा गया। इसी तरह किसी को मैंने धन्यवाद दिया, आई थैंक्स टू यू, तो आई के साथ थैंक्स लगा दिया। उसने मुझे धन्यवाद दिया तो ही थैंक्स टू मी। राम ने मुझे धन्यवाद दिया तो राम थैंक्स टू मी। यानी हर किसी के लिए जो है हम थैंक्स का ही प्रयोग करेंगे। इसी प्रकार हैंड्स का प्रयोग किया जाएगा और इसी प्रकार फिजिक्स का प्रयोग किया गया, जबकि भौतिक विज्ञान एक भौतिक विज्ञान फिर भी इसको प्रयोग के रूप में लिखा जाता है, एस लगा करके लिखा जाता है फिजिक्स के रूप में, और इसको हम फिजिक्स का फिजिक्स ही रहने देते हैं। तो this is the changing of singular number to plural number. Singular number को प्लूरल नंबर में किस रूप से परिवर्तित करेंगे, यह चीज़ें आपको जान लेनी आवश्यक थी, क्योंकि अगले वीडियोज़ में मैं प्रोनाउंस के बारे में बताऊंगा, तो प्रोनाउंस में singular और प्लूरल जानना बहुत आवश्यक होता था, इसलिए मैंने ये सोचा कि सबसे पहले आपको इसके बारे में बता दिया जाए, तब आगे जो बढ़ा जाए, जिससे आपको किसी प्रकार की कोई परेशानी ना हो। मैंने हाँ, तो मैं इसीलिए जो है इसको नंबर्स को बताना आवश्यक समझा, नाउन को बता देना आवश्यक समझा और जेंडर को बता देना आवश्यक समझा, जिससे आपको प्रोनाउन समझने में परेशानी ना हो। तो मेरे दोस्तों, लग जाइए पढ़ाई में और अपनी किस्मत पर भरोसा करके और मेहनत करके अपने आप को निखार के रूप में सामने ले आइए, अपने आप को एक अलग रूप से समाज में दर्शाइए। जब आप मेहनत करेंगे तो कोई भी चीज़ मुश्किल नहीं होती है। रंग लाती है हिना पत्थर पर घिस जाने के बाद, आदमी बनता है इंसान ठोकरें खाने के बाद। हिना मीन्स होता है मेहंदी। जब मेहंदी को हम घिसते हैं पत्थर पर तभी वो रंग लाती है। कोई मेहंदी को ले आए और वैसे शरीर में रगड़े तो रगड़ने से मेहंदी कभी रंग नहीं ला सकती है। जब तक उसको पत्थर पे नहीं घिसा जाएगा, जब तक उस पर चोट नहीं दी जाएगी, जब तक उस पर कसा नहीं जाएगा कसौटी पे, तब तक किसी प्रकार से वो रंग नहीं ला सकती है। इसी प्रकार जब, जब तक आप मेहनत नहीं करोगे किसी क्षेत्र में जाने के लिए, जब तक आप प्रयास नहीं करोगे, जब तक आप अपने आप को उसमें समाहित नहीं कर दोगे, तब तक कोई रंग लाने वाला नहीं है, आने वाला नहीं है, समाज में आपका कोई स्थान मिलने वाला नहीं है। इसलिए इसे याद रखिएगा कि आदमी बनता है हिंसा ठोकरें खाने के बाद। बार बार ठोकर आपको जीवन में आएगी, तकलीफ़ें आएंगी, तमाम मुश्किलें आएंगी, बाधाएं आएंगी, स्ट्रगल आएगी। और कहा भी गया है स्ट्रगल इज लाइफ। यदि आपको संघर्ष करना है तो वही जीवन है। यदि आप संघर्ष कर रहे हैं तभी आप समझ लीजिए कि मैं जीवन जी रहा हूँ। Without struggle your life is zero position, your stage will be a zero position if you are not struggling any fields. समझ रहे हैं? जब तक आप किसी क्षेत्र में कोई संघर्ष नहीं करते हैं तब तक आपका जीवन समझ लीजिए जीरो स्टेज पर है। जैसे आप स्ट्रगल करना शुरू कर देते हैं वैसे आपका, अ, लाइफ जो है जीरो प्लस हो जाती है, यानी प्लस के साथ हम जुड़ने लगते हैं वन टू थ्री फोर करके। इसलिए ध्यान रखिएगा कि जब ठोकर मिलेगी तभी आपको निखार मिलेगी, तभी आपको प्रोग्रेस मिलेगा और आप अपने जीवन में कुछ कर पाएंगे। इन्हीं शब्दों के साथ मैं आज का मैं फोर वीडियो, फोर नंबर वीडियो समाप्त कर रहा हूँ। ये फोर पार्ट नंबर फोर होगा। नेक्स्ट मैं अगले वीडियो में पुनः आपसे मिलूंगा। आप सबको धन्यवाद। थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।